हेलो नमस्कार साथियों, मैं rakesh purbiya स्वागत करता हूं यूट्यूब चैनल rakesh purbiya पर। हमने क्लास टेंथ के कोर्स के बारे में आपको बोला है कि हम NCERT का जो साइंस का कोर्स है वो पूरा कवर आपको करवाएंगे। तो हमने इससे पहले आपको मैंने लेसन नंबर चार कार्बन एवं उसके यौगिक के बारे में पूरा समझा दिया था। आज जो मैं लेसन आपके सामने लेके आया हूं वो है हमारा लेसन नंबर फाइव तत्वों के आवर्त वर्गीकरण। साइंस का चैप्टर है और इस चैप्टर से विभिन्न प्रकार के क्वेश्चन पिछले बोर्ड एग्जाम में पूछे गए हैं और उन बोर्ड एग्जाम में जो क्वेश्चन आए हैं वो हर साल रिपीट हो रहे हैं। वही क्वेश्चन दो से तीन बार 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 रिपीट हो रहे हैं। इसलिए रिपीट होते हैं क्योंकि ये जो क्वेश्चन मैं बताने वाला हूं इस चैप्टर के वो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। बार बार एग्जाम इसलिए पूछे जाते हैं क्योंकि वो कंपटीशन एग्जाम की दृष्टि से भी बहुत महत्वपूर्ण होते हैं वो क्वेश्चंस। तो चलिए आज हम शुरू करते हैं हमारा लेसन, लेसन नंबर फाइव तत्वों के आवर्त वर्गीकरण पार्ट नंबर वन पढ़ने वाले हैं। तो क्या है इसके मुख्य बिंदु, सबसे पहले लेसन की हम शुरुआत करते हैं। तो देखिए हम लेसन की शुरुआत करते हैं। सबसे पहले तत्व के बारे में समझते हैं, तत्व क्या होते हैं। तत्व का तात्पर्य यह है कि दुनिया में कोई भी पदार्थ हो बिना तत्व के नहीं बना हुआ है। कोई भी पदार्थ हो, सोना, चांदी, लोहा, तांबा, पीतल, जो भी हो, कोई भी पदार्थ बिना तत्व के नहीं बना हुआ है। तो कोई भी पदार्थ बना होता है किससे बना होता है? तत्व से बना होता है दुनिया का कोई भी पदार्थ। अब आगे लिखा है मैंने आवर्त वर्गीकरण। हम इस चैप्टर में पढ़ेंगे तत्वों का आवर्त वर्गीकरण। देखिए वर्गीकरण से तात्पर्य क्या होता है, किसी भी वस्तु को अगर सही ढंग से समझना है तो उसका वर्गीकरण करना बहुत आवश्यक है। मैं एग्जाम्पल लेके बताता हूं आपको। जैसे कोई किराना स्टोर है, वहां पर अगर हम साबुन लेने जाते हैं, यानी कि लाइफ बॉय लेने जा रहे हैं, मान लीजिए अगर लाइफ बॉय साबुन लेने जा रहे हैं तो हम बोलेंगे लाइफ बॉय साबुन चाहिए, तो वो हमें लाइफ बॉय देगा कि निरमा दे देगा? नहीं देगा, क्योंकि हमने लाइफ बॉय मांगा है। तो वो क्या करेगा, उस शॉप के अंदर उस दुकानदार ने अलग-अलग कंपनी के साबुन को अलग-अलग पार्ट में वर्गीकृत कर रखा है कि लाइफ बॉय एक जगह रखने, निरमा एक जगह रखने, लक्स एक जगह रखने। इस तरह वो साबुन का क्या कर देता है वर्गीकरण, ताकि उसको ढूंढने में कोई दिक्कत नहीं हो और आसानी से वो साबुन उसको मिल जाए और कस्टमर को भी आराम से दे दे। तो वही चीज मैं यहाँ तत्वों के लिए बताऊंगा। तो इस चैप्टर में हम तत्वों का आवर्त वर्गीकरण करेंगे, तत्वों को डिवाइड करेंगे और मैं आपको समझाऊंगा कि कौन सा तत्व क्या काम आता है। तो चलिए लेसन को और मैं आगे बढ़ाता हूं और उसको समझने की हम कोशिश करते हैं। सबसे पहले मैं जो बता रहा हूं, तत्व जो होते हैं वो मानव निर्मित भी होते हैं और प्राकृतिक भी होते हैं, यानी कि प्रकृति से भी प्राप्त होते हैं और मानव निर्मित से तात्पर्य है कि लेबोरेटरी के अंदर भी बनाए जाते हैं, प्रयोगशालाओं में भी बनाए जाते हैं। सबसे पहले हम इस चैप्टर के इतिहास की बात करेंगे। किसकी बात करेंगे? इतिहास क्या कहता है। और इतिहास में हम सबसे पहले पढ़ने वाले हैं डोबेराइनर त्रिक। डोबेराइनर का त्रिक पढ़ेंगे। क्या है डोबेराइनर का त्रिक, इसको बहुत ध्यान से आप समझेंगे। सबसे पहली बात एक समझ लीजिए, अभी तक इस संसार में 118 तत्वों की खोज हो चुकी है। कितने तत्वों की खोज हो चुकी है? 118 तत्वों की खोज हो चुकी है अभी इस वर्ल्ड के अंदर, और बाकी खोज और चल रही है। अभी तक 118 तत्व खोजे जा चुके हैं। चलिए हम पढ़ते हैं डोबेराइनर का त्रिक। डोबेराइनर क्या कहता है? ये डोबेराइनर के अनुसार कोई भी तत्व होता है उसको परमाणु भार के अनुसार जमाना है हमें। किसके अनुसार जमाना है? परमाणु भार। एक होता है परमाणु क्रमांक और एक होता है परमाणु का भार। तो परमाणु भार के अनुसार हमको तत्वों को उनके बढ़ते हुए क्रम में जमाना है। तो देखिए आप इसको ध्यान से समझिए, मैं एक डेफिनेशन लिखता हूं। जब तत्वों को तत्वों को उनके परमाणु भार के बढ़ते हुए क्रम में जमाया जाता है तो तीन तत्वों का समूह प्राप्त होता है। ये डोबेराइनर ने बताया, उसके बारे में बता रहा हूं मैं। तो तीन तत्वों का समूह प्राप्त होता है, उसे त्रिक कहा जाता है। त्रिक कहा जाता है। क्या कहा जाता है उसे? त्रिक कहा जाता है, या फिर डोबेराइनर का त्रिक कहा जाता है। अब तीन समूह से क्या तात्पर्य समझिए वो, जैसे मैं आपके सामने एक एग्जांपल लिखता हूं, तीन समूह प्राप्त हुए, कैल्शियम, एसआर और बेरियम। कैल्शियम का जो परमाणु क्रमांक है वो है, परमाणु भार है सॉरी, 40.1 होता है, इसका होता है 87.6 और इसका होता है 137.3, इसका परमाणु भार होता है। देखिए परमाणु भार के बढ़ते हुए क्रम में जमे हुए हैं। तो इससे क्या होगा, डोबेराइनर कहता है कि जब परमाणु भार के बढ़ते हुए क्रम में जमाया जाता है तो तीन समूह यानी कि तत्वों के तीन समूह प्राप्त होते हैं। तो देखिए इसका 40.1 है परमाणु भार, इसका 87.6 है, इसका 137.3 है। तो ये आता कैसे, इसको समझिए। तो इसमें मुख्य बात यह है जो हमको मध्य वाला देखना है, ये पहला परमाणु है, ये दूसरा परमाणु और ये हमारा तीसरा तत्व है या परमाणु है, तीसरा तत्व है। तो ये तीन तत्व है। तो बीच वाले तत्व का मान कैसे आता है इसको समझिए। तो मैं आपके सामने परिभाषा लिख देता हूं, उसको समझिए। मध्य का परमाणु भार, मध्य वाले का जो परमाणु भार है, मध्य का परमाणु भार अन्य दो तत्वों के परमाणु भार का माध्य होता है। क्या होता है? माध्य होता है। इसको समझिए, जैसे मध्य का जो परमाणु है, तत्व है, उसका जो परमाणु भार है 87.6, ये कैसे आएगा? जब पहला तत्व और जो अंतिम तत्व, इन दोनों को हम जोड़ दें, क्या है, इन दोनों को जोड़ दें, जैसे 40.1 प्लस 137.3, इन दोनों को जोड़ दें, इसमें दो का भाग दे दें, माध्य निकालने के लिए इसमें दो का हम भाग दे देंगे तो क्या आएगा, 177.4 बटावा 2 आएगा। और जब इस 177.4 के अंदर 2 का डिवाइड किया जाएगा तो लगभग मान कितना आएगा, 87.6 वैल्यू आ जाएगी। लगभग कितनी आ जाएगी, 87.6 लगभग वैल्यू हमारी आ जाएगी। इस प्रकार से हम डोबेराइनर ने कहा है मध्य का परमाणु भार अन्य दो तत्वों के परमाणु भार का क्या होता है, माध्य होता है। तो जो मध्य का परमाणु भार कैसे निकला है, जो पहला तत्व और अंतिम तत्व, इन दोनों को जोड़ के हम दो का डिवाइड करेंगे और उसमें जो भाग दे देंगे ना, पर आंसर कितना आ जाएगा, 87.6 लगभग आ जाएगा। तो इस तरह एसआर का मान निकल जाएगा। तो ये था हमारा डोबेराइनर का त्रिक। इस तरह से त्रिक के और एग्जाम्पल भी होते हैं जो मैं लिख देता हूं, जैसे लिथियम, सोडियम, पोटेशियम, ये त्रिक हो गया। इसमें भी वही रूल लागू होगा, पहला और अंतिम को जोड़ के दो का भाग देंगे तो बीच का भार निकल जाएगा। क्लोरीन, ब्रोमीन और आयोडीन, इसमें भी यही करेंगे हम, पहले और अंतिम के भार को जोड़कर उसमें दो का डिवाइड कर देंगे तो ब्रोमीन का भी परमाणु भार हमारे पास आ जाएगा। इस प्रकार ये हमारा डोबेराइनर का त्रिक जो टॉपिक है वो कवर हो गया है। चलिए हम आगे लेते हैं, अगला टॉपिक हम लेते हैं। इसको मैं हटा देता हूं स्टूडेंट, आप चाहें तो इसका एक स्क्रीनशॉट ले सकते हैं ताकि आपको याद करने में कोई दिक्कत ना हो। ले लीजिए आप स्क्रीनशॉट इसका। चलिए हम आगे पढ़ते हैं, इतिहास के अंदर ही पढ़ते हैं। न्यूलैंड का अष्टक नियम समझते हैं। क्या समझेंगे? न्यूलैंड का अष्टक नियम, बहुत ही महत्वपूर्ण। न्यूलैंड का अष्टक नियम, ध्यान से इसको आप समझिएगा। न्यूलैंड का अष्टक नियम, न्यूलैंड्स का अष्टक नियम समझेंगे बहुत ध्यान से। क्या है न्यूलैंड का अष्टक नियम? तो इसने क्या बोला है, इसको समझिए। प्रत्येक आठवें तत्व का गुण पहले के समान होता है। प्रत्येक आठवें तत्व का गुण पहले के समान होता है। क्या चीज है, क्या लाइन है, इसको मतलब समझिए कि प्रत्येक आठवें तत्व का गुण पहले के समान होता है। क्या है ये, समझिए इसको। सबसे पहली बात मैं आपको बता देता हूं, न्यूलैंड के समय छप्पन तत्वों की खोज हो चुकी थी। कितने? छप्पन तत्वों की खोज हो चुकी थी। और न्यूलैंड ने बोला जब परमाणु तत्वों को उनके परमाणु भार के बढ़ते हुए क्रम में जमाया जाए। किसमें जमाया जाए? परमाणु भार के बढ़ते हुए क्रम में जमाया जाए। तो देखिए मैं परमाणु भार के इनको बढ़ते हुए क्रम में जमा देता हूं। Hydrogen, lithium, barium, boron, carbon, nitrogen, oxygen, fluorine, sodium, magnesium, aluminium, silicon, phosphorus, sulphur, chlorine, potassium, calcium. तो देखिए इसको समझिए आप, जब तत्वों को उनके परमाणु भार के बढ़ते हुए क्रम में जमा देंगे तो न्यूलैंड कहता है कि प्रत्येक आठवें तत्व का गुण पहले के समान होता है। यानी कि अगर ये पहला नंबर है, ये पहला तत्व है, first, second, third, fourth, fifth, sixth, seventh और एट्थ, यानी कि पहले का गुण किससे मिलेगा? आठवें से। यानी कि इन दोनों के गुण क्या होंगे? सेम होंगे। क्या होंगे? सेम। उसी तरह से ये दो है तो इसका गुण किससे मिलेगा? आठवें से। तो आठवां काउंट करते हैं हम, एक दो तीन चार पांच छह सात और एक आठ। तो लिथियम के गुण किससे मिल जाएंगे? सोडियम से मिल जाएंगे। इसी तरह बेरिलियम से काउंट करते हैं तो इसके गुण आठवें से मिलेंगे, तो एक दो तीन चार पांच छह सात आठ, तो बेरिलियम के गुण किससे मिल जाएंगे? मैग्नीशियम से मिल जाएंगे। तो इससे कह सकते हैं कि प्रत्येक आठवें तत्व के गुण किससे मिलते हैं? पहले के समान होते हैं, पहले तत्व के समान होते हैं। तो ये था हमारा न्यूलैंड का अष्टक नियम। इसकी तुलना न्यूलैंड ने किससे की है वो आपको मैं बता देता हूं। समझिए इसको, मैं बता देता हूं आपको ये फिर से। सा रे गा मा पा धा नी और सा हो जाएगा। यानी कि उसने संगीत के स्वरों से इसकी तुलना की है। कैसे? सारे गामा पा धा नी सा, तो शुरू में भी सा आता है और अंतिम में भी क्या आता है? सा आता है। यानी सा सा के गुण एक जैसे होंगे। समझे, सा रे गा मा पा धा नी सा हो जाएगा ये। फिर आगे वापस चलेंगे तो ऐसे हो जाएगा। इस तरह सारे गामा पा धा नी सा संगीत के स्वरों से, आठ स्वरों से इसकी तुलना किसने की है? न्यूलैंड ने की है इस नियम की। तो ये आपको समझ में आ गया होगा। अब मैं इस नियम की कुछ कमियां लिखवा देता हूं, कुछ कमियां भी है इस नियम की, तो वो समझिए। कमियां बता देता हूं, बहुत ही महत्वपूर्ण एग्जाम पूछी जाती है इस नियम की कुछ कमियां कि न्यूलैंड के अष्टक के नियम की पहली कमी क्या है। तो पहली कमी यह है कि यह जो नियम है उस समय छप्पन के आगे कोई खोज नहीं हुई, मतलब छप्पन तत्वों के आगे कोई खोज नहीं हुई। छप्पन तत्वों के आगे कोई खोज नहीं होगी। ये न्यूलैंड ने बोला है कि छप्पन तत्वों के आगे कोई खोज अब नहीं होगी। ये पहली कमी है कि न्यूलैंड कहता था कि बस छप्पन तत्वों के आगे अब कोई तत्व खोजा नहीं जाएगा, बस छप्पन तत्व ही खोजे जाएंगे। तो ये पहली कमी यह है। दूसरी कमी क्या है उसको भी आप ध्यान से समझिए। यह नियम कैल्शियम तक ही लागू होता है, मतलब कम परमाणु भार तक वाले तत्वों तक ही नियम लागू होता है। यानी कि यह नियम जो होता है सिर्फ कहां तक लागू होता है, कैल्शियम तक ही लागू होता है। इसके आगे जो भी तत्व आएंगे उन तक ये नियम लागू नहीं होता है। तो ये नियम की कमी है। इस नियम की क्या कमी है कि ये नियम सिर्फ और सिर्फ कैल्शियम तक के तत्वों तक ही लागू होता है, आगे ये लागू नहीं होता है। थर्ड बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है आपके लिए, कहीं कहीं पर, कहीं कहीं पर दो दो तत्व रख दिए गए। कहीं कहीं पर न्यूलैंड ने क्या किया, इसके अंदर दो दो तत्व रख दिए। जैसे ये देखिए, हाइड्रोजन का गुण फ्लोरीन से मिलता है, फ्लोरीन का गुण किससे मिलता है, कैल्शियम क्लोरीन से मिलता है, और इसके नीचे उन्होंने दो तत्व रख दिए, जैसे कोबाल्ट भी रख दिया और निकल भी रख दिया। यानी कि कोबाल्ट भी होगा और निकल भी होगा, जो कि संभव नहीं है। मतलब क्लोरीन के गुण कोबाल्ट से भी मिलेंगे, क्लोरीन के गुण निकल से भी मिलेंगे। इस प्रकार से कहीं कहीं पर न्यूलैंड ने जब ये नियम दिया तो कहीं कहीं पर उसने क्या किया, दो दो तत्वों को साथ में रख दिया, जिससे कंफ्यूज, ये पता नहीं चल रहा है कि उसके गुण किससे मिलते हैं, तो दो दो तत्वों को भी उसने शामिल कर लिया था। तो ये कुछ कमियां थी। छप्पन तत्व के आगे कोई खोज नहीं होगी, ये न्यूलैंड कहता था। ये नियम कैल्शियम तक ही लागू होता है। थर्ड, कहीं कहीं पर न्यूलैंड ने दो दो तत्वों को भी रख दिया। इस प्रकार से मैंने आज आपको दो नियम समझाया है, एक तो डोबेराइनर का त्रिक समझाया जो आपको समझ में आ गया होगा स्टूडेंट्स, और आज मैंने आपको बताया न्यूलैंड का अष्टक नियम जो कि परीक्षा की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण है। बोर्ड एग्जाम में दो तीन साल से मैं देख रहा हूं रेगुलर ये क्वेश्चन पूछा जाता है, तो आप जरूर इसको पढ़ लीजिए, दोनों नियम को आज जरूर आप पढ़ लीजिए और दो तीन बार वीडियो को जरूर देख लीजिए ताकि आपको पूरा याद हो जाएगा। तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइए कि आपको आज का वीडियो कैसा लगा, जरूर बताइए मेरे को, मैं आपके कमेंट्स का इंतजार करूंगा। और कोई डाउट्स हो तो भी कमेंट बॉक्स में कमेंट करके मुझे जरूर बताइएगा। आज के लिए इतना ही, कल फिर मिलते हैं नई जोश के साथ, नई उमंग के साथ। धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत।